मैसूर शहर से चामुंडेश्वरी देवी की मंदिर की दूरी लगभग तेरह किलोमीटर है। मैसूर का नाम महिषासुर के नाम पर पड़ा था। महिषासुर को मारने के लिए माँ दुर्गा ने चामुंडा का रूप धारण किया था। नवरात्रि के सातवें दिन माँ चामुंडेश्वरी की पूजा होती है। चामुंडा हिल पर चामुंडेश्वरी मंदिर है। मंदिर लगभग 3089 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। मैसूर की राजाओं की कुल देवी भी मानी जाती हैं। इस मंदिर का जिक्र हमें स्कंद पुराण और मार्कंडेय पुराण में भी मिलता है। नवरात्रि में काफ़ी भीड़ रहती है। यह शक्तिपीठ में अठारहवें स्थान पर आती है। तो ऊपर से ये रास्ते हिल की ऊंचाई पर जाती है और यहाँ से पूरा मैसूर हमें दिखता है सबसे टॉप पर जाने पर। तो ये इनका संक्षिप्त मैसूर का हिस्ट्री है, इतिहास है। यह राजा की कुल देवी के रूप में विराजमान है। यहाँ का दृश्य भी बहुत, जैसे जैसे आप ऊपर चढ़ते जाएंगे यहाँ का दृश्य बहुत ही अच्छा है, बहुत ही सुंदर है। और यहाँ कार पार्किंग की भी बहुत अच्छी व्यवस्था है। आप कार पार्किंग, ऑटो सभी की प्राइस यहाँ बोर्ड पर टंगे लगे हुए हैं। ये ऊपर से आपको पूरे मैसूर का नज़ारा है, टाउनशिप का, और ये सामने मैसूर पैलेस भी दिख रहा है। आप यहाँ ऊपर से पूरे मैसूर की बहुत खूबसूरत दृश्य दिखती है। तो अब हम लोग टेंपल के अंदर जाने के लिए बढ़ रहे हैं। यहाँ पर हम अपने जो आप पैर फुटवेयर चप्पल पहन के आई हैं उसे रखने की भी अच्छी व्यवस्था है। और और चूँकि नवरात्र का समय है तो यहाँ भीड़ काफ़ी है। आपको रास्ते में दोनों साइड छोटे-छोटे दुकान दिखेंगे और प्रसाद वगैरह भी मिल जाएंगे। सामने ये चामुंडेश्वरी मंदिर का टेम्पल मंदिर हमें दिख रही है। इसकी एंट्री गेट की ओर हम लोग जा रहे हैं। यहाँ दो तरह से एंट्री होती है, एक हंड्रेड रुपीज़ लेकर और एक एक निःशुल्क है जहाँ कोई एंट्री फ़ी नहीं लगती है। तो हम लोग निःशुल्क वाले में ही जा रहे हैं जहाँ कोई पैसे नहीं लगते हैं। तो भीड़ तो काफ़ी है।
और यह मंदिर काफ़ी ऊंचाई पर है तो वह ऊपर से वहाँ का दृश्य बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। नवरात्र में तो यहाँ भीड़ बहुत ही होती है। तो हम लोग मंदिर की लाइन में लग गए हैं और बाप रे भीड़ काफ़ी है यहाँ तो। आप जैसा कि मैं दिखा रही हूँ, हालाँकि अंदर कैमरा ले जाना वर्जित है। अब हम लोग ढाई घंटे वेट के बाद मंदिर के द्वार पे पहुँच गए हैं। सामने सबसे पहले आपको गणपति का दर्शन होगा, उसके बाद आप मंदिर के अंदर प्रवेश करेंगी। तो मंदिर में कैमरा नहीं ले जा ले जा सकती। ये बाहर से फ़ोटो का चित्र है जो बाहर मार्केट में बिक रहा था। और करीब ढाई घंटे के बाद हम लोग मंदिर से बाहर आने पर काफ़ी थक चुके थे, तो हम लोग सबसे पहले कुछ खाने पीने की व्यवस्था खोजने लगे। तो हमें यहाँ खाने पीने की भी काफ़ी अच्छी व्यवस्था हमने देखा। तो सबसे पहले हम लोगों ने ड्रिंक्स लिया, गन्ने की जूस ली। और यहाँ आने पर आपको बहुत ही अच्छा महसूस होगा। यहाँ एक शिव मंदिर है, नंदी बाबा और महिषासुर की भी मूर्ति आपको दिखेगी। अभी मैं आगे दिखलाऊंगी। ये मैसूर का एक बहुत ही अच्छा प्लेस है। ये ये महिषासुर की मूर्ति है। तो ये मैसूर का बहुत ही पवित्र स्थल है। यहाँ नवरात्र के समय में और दशहरे के समय में काफ़ी भीड़ रहती है। और जब हमें दर्शन हो गया, हम लोग लौट रहे थे, तो रास्ते में हमें स्टोन से बने हुए दुकान दिखे, जिसमें बहुत सारे सिलबट्टे, खलबट्टे और मूर्ति वगैरह काफ़ी इसमें थे। तो हमने थोड़ा देखा और परचेज भी किया, ख़रीदा भी। और फिर हम लोग पुनः होटल की ओर लौट गए। शाम हो चुका है। तो आप जब भी मैसूर आएँ तो चामुंडेश्वरी हिल का ज़रूर।